Hello guys, welcome to the class. I am Gaurav Chaudhary in front of you and आज हम करने जा रहे हैं यूनिट एंड डायमेंशन का लेक्चर नंबर टू। तो पिछले लेक्चर में हमने यूनिट्स के बारे में पढ़ लिया। कोई भी फिजिकल क्वांटिटी होती है उसकी एक यूनिट होती है, जैसे वेलोसिटी की मीटर पर सेकंड, डिस्प्लेसमेंट की मीटर, सिंपल। सो अब आगे अपने को काम करना है। अगली जो चीज़ है वो है डायमेंशंस। सो डायमेंशंस क्या होती हैं इसके बारे में अब हम पढ़ेंगे। सो देखो भाई, अपने पास जैसे कोई लेंथ है, ठीक है, तो लेंथ की एसआई यूनिट, एसआई यूनिट है अपने पास मीटर, ठीक है, और इसकी जो डायमेंशन है, किसकी डायमेंशन की बात कर रहे हैं आप? लेंथ की डायमेंशन की। लेंथ की डायमेंशन क्या है? एल, सिंपल कैपिटल एल, ठीक है। ऐसे ही अपना एक मास है, मास की एसआई यूनिट, एसआई यूनिट है केजी, और इसका जो डायमेंशन है वो है M, simple, L for length, M for mass, और तीसरा है टाइम, ठीक है। टाइम की एसआई यूनिट अपनी सेकंड है एंड इसकी डायमेंशन है टी, ठीक है। अच्छा, जब हम डायमेंशन फॉर्मूला पढ़ेंगे तो बेसिकली ये तीन ही आएंगे, ठीक है, इसके अलावा कम आते हैं, बहुत कम आते हैं, ठीक है। जैसे टेम्परेचर आ जाएगा, अगर टेम्परेचर की एसआई यूनिट है केल्विन, केल्विन है भाई, सेल्सियस नहीं है, ठीक है, और इसको हम ऐसे थीटा से डिनोट कर देते हैं, ठीक है। अगर करंट आ जाए, करंट, ठीक है, तो करंट की एसआई यूनिट अपनी है एम्पियर और उसको ए से हम डिनोट करते हैं, ठीक है। अच्छा देखो, अब काम की बात क्या है, चाहे लेंथ मीटर में हो चाहे सेंटीमीटर में हो, उसको एल ही लिखना है, यूनिट चेंज नहीं करनी। डायमेंशन में यूनिट चेंज अब नहीं करनी। एल फॉर लेंथ है भाई, मीटर भी हो, सेंटीमीटर हो, मिलीमीटर हो, कुछ भी हो। सेम ही मास, एम है, चाहे केजी हो चाहे ग्राम हो, कुछ भी हो, ठीक है। तो अब अपने को क्या करना है, जो अपने पास अभी फॉर्मूले बने थे या उन फॉर्मूले की यूनिट्स बनी थी, अब उनके डायमेंशंस लिखने हैं अपने को, ठीक है। आ, देखो बहुत सिंपल जाएगा, कोई बड़ी बात है नहीं, ठीक है, देखते जाना, ठीक है, एक ही दिन में काम हो जाएगा। अभी समझो, ठीक है, लिखते जाओ, क्लियर, ठीक है, पूरी ज़िंदगी याद रहेगा, कोई बात नहीं है, छोटा सा काम है, ठीक है। जैसे अभी मैं बोलता हूँ कि भाई स्पीड है, स्पीड का डायमेंशन लिखो, डायमेंशन फॉर्मूला लिखना अपने को, ठीक है, इसको हम बोलते हैं डायमेंशन फॉर्मूला। देखेंगे भाई स्पीड क्या होता है, स्पीड अपना होता है डिस्टेंस बाय टाइम, ठीक है। फॉर्मूला क्या है स्पीड का? डिस्टेंस बाय टाइम, ये सिंपल फॉर्मूला हो गया, ठीक है। अच्छा, इसकी जो डायमेंशन है, डायमेंशन ऊपर क्या है? डिस्टेंस, डिस्टेंस को हम लिखेंगे एल से, नीचे क्या है? टाइम। टाइम को लिखेंगे टी से। तो इसको सिंपल लिखना है एल बाई टी, सिंपल, ठीक है। अच्छा, इसको और थोड़ा मैथमेटिकली फॉर्म में सुंदर बनाना हो तो एल टी माइनस वन ऐसे भी लिख सकते हैं, टी को ऊपर लेके पावर माइनस वन आ गई, ठीक है। अच्छा, एक और खास बात होती है, जो भी अपने डायमेंशन फॉर्मूले होते हैं वो सारे के सारे लगभग एम की पावर एल, एम की पावर ए, एल की पावर बी, टी की पावर सी, इस फॉर्म में होते हैं सारे ही, ठीक है। सो एम की पावर भी लिखनी है अपने को, एल की पावर भी लिखनी है, टी की पावर भी लिखनी है। तो अगर इसमें एम है ही नहीं, एम है नहीं तो क्या लिख सकते हैं यहाँ पर? एम की पावर जीरो तो लिख सकते हैं, एम की पावर जीरो कितना होगा? वन ही तो होगा। सो इसको और अच्छे से अगर लिखें आप तो हम इसको लिखेंगे एम की पावर जीरो, एल की पावर वन एंड टी की पावर माइनस वन, बस। एम की पावर जीरो, एल की पावर वन, टी की पावर माइनस वन, है ना। बहुत सिंपल। ऐसे स्कूल के टीचर ऐसे सिंपल सिंपल चीज़ों में उलझा के रखते हैं, आगे चलते नहीं है, ठीक है। सो बहुत आसान टॉपिक है और सिंपल सा है, ठीक है। देखो और यूनिट्स बना लेते हैं आप, ठीक है। एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन क्या होता है? एक्सेलरेशन भाई change in velocity by change in time, है ना। अच्छा, चेंज इन वेलोसिटी मतलब final velocity minus initial velocity. देखो यहाँ पे भी काम की बात है थोड़ी सी। चेंज का मतलब होता है final minus initial divided by time. अब भाई यहाँ पे देखो, एक वेलोसिटी में से दूसरी वेलोसिटी को घटाओगे तो क्या आएगा? वेलोसिटी ही आएगी। पाँच मीटर लेंथ में से वन मीटर लेंथ घटाओ, क्या आएगी? चार मीटर लेंथ ही आएगी। पाँच केलों में से दो केले हटा दो, तीन केले ही आएंगे, संतरे थोड़ी बन जाएंगे, ठीक है। सो जो यूनिट वेलोसिटी की है वही चेंज इन वेलोसिटी की भी यूनिट होनी है, है ना। लेट्स से ये फाइव मीटर पर सेकेंड है, ठीक है, अगली हो टू मीटर पर सेकेंड, तो आएगा क्या? थ्री मीटर पर सेकेंड, यूनिट तो सेम ही आएगी, ठीक है। सो ऊपर क्या लिखना है अपने को? वेलोसिटी। वेलोसिटी क्या होता है, ठीक है, इसका फॉर्मूला लिख लेंगे, यूनिट लिख देंगे, उसके बाद डायमेंशन बनाना और आसान रहता है, ठीक है। तो यहाँ से डायरेक्ट भी लिख सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर यूनिट बना दोगे, यूनिट क्या क्या होती है, ये एस आई यूनिट वाली, एस आई वाली, एस आई वाली, मीटर, सेकेंड, ठीक है, के जी। सो इसको क्या लिख सकते हैं आप, वेलोसिटी को metre per second divided by second, ठीक है। कई बार यूनिट भी लिख सकते हैं, यूनिट लिखने से भी आसान पड़ेगा, ठीक है। सो अब देखो मीटर क्या है, मीटर, मीटर का डायमेंशन एम नहीं है, लेंथ है भाई। मीटर क्या है? लेंथ है। एम तो कैपिटल एम फॉर मास, ठीक है। सो ये क्या बनेगा, एल की पावर वन एंड टी की पावर ये नीचे चला गया, वो भी नीचे ही है, टी की power minus two. So L की पावर वन, टी की पावर माइनस टू, ठीक बात है, आई थिंक क्लियर। एम की पावर जीरो एक्स्ट्रा लगा दो, ठीक है। अच्छा, force, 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 force क्या होता है? फोर्स, फोर्स होता है मास इनटू एक्सेलरेशन।
ये एम फॉर मास है, है ना, ये मीटर नहीं है, एम फॉर मास है, तो ध्यान रखना है। और डायमेंशन हमेशा कैपिटल में है, डायमेंशन हमेशा कैपिटल में है, तो कोई सीन नहीं है, अलग से दिखेगा अपने को। सो, अ, इसको आप लिखेंगे एक बार, के जी, इसकी यूनिट लिख दो। एक्सेलरेशन की यूनिट अभी थोड़ी देर पहले आई, मीटर ऊपर है और नीचे है सेकंड का स्क्वायर, ठीक है। तो देखो अलग अलग चीज़ें चल रही हैं, फॉर्मूले में ये मास है, स्मॉल एम फॉर मास है, ठीक है, यहाँ पे एम फॉर मीटर है, ठीक है, और वहाँ पे कैपिटल एम फॉर मास आ गया फिर से, ठीक है, कैपिटल एम फॉर मास, बस यही ध्यान रखना है। ऊपर मास, नीचे, ओ सॉरी आगे लेंथ और नीचे टी की पावर टू। इसको और अच्छे से क्या लिख सकते हैं, M L T minus two. मतलब मेरे को फोर्स का डायमेंशन सबसे पहले याद हुआ था, मतलब ये आसान है, M L T minus two, बोल के देखो एक बार, M L T minus two. अरे लिपसिंग तो कर दो, घर वाले कोई नहीं सुनेंगे, ठीक है, वैसे रट्टा मारना पड़ता है अपने को कई बार, ठीक है। सो देखो और, और भी हम डायमेंशन आगे बनाते जा सकते हैं अभी, ठीक है, जितने भी फॉर्मूले हैं सबकी डायमेंशन हम बना सकते हैं, ठीक है। सो मैं एक बार किताब उठा लेता हूँ, किताब में जो जो है मेन मेन से वो उठा लेंगे आप। एक्सेलरेशन हो गया भाई, ठीक है। इसके बाद वर्क, वर्क का फॉर्मूला, हाँ वर्क का फॉर्मूला पता होगा थोड़ा थोड़ा तो, है ना, क्या था, force into displacement, force into displacement, ठीक है। अब देखो फोर्स की डायमेंशन डायरेक्ट ही लिख दो, अगर पहले आ गई है। फोर्स की डायमेंशन क्या है, M L T minus two into displacement की एल, क्या बन गया, M L two T minus two. बहुत सौखा। अगला देखेंगे एनर्जी, एनर्जी, अरे सेम होता है वैसे एनर्जी का। कौन सी एनर्जी लिखना चाहेंगे, एनर्जी कभी भी हो, कोई भी एनर्जी का फॉर्मूला लिख दो, काइनेटिक का लिख दो, आसान रहेगा, हाफ एम वी स्क्वायर। अब देखो हाफ जो है वो कांस्टेंट है, उसकी कोई भी यूनिट नहीं है, मास वी स्क्वायर, ठीक है। सो वन बाई टू, मास किस में आएगा, के जी में आएगा, वेलोसिटी का square, metre square per second square, है ना, सिंपल है, बिल्कुल सिंपल है। सो अब, अब डायमेंशन बनाओ, के जी क्या है, मास, मीटर स्क्वायर, लेंथ की पावर टू, टाइम की पावर माइनस टू। तो देखो डायमेंशन सेम आई है, वर्क एंड एनर्जी की डायमेंशन सेम आई है। If you remember work energy theorem, work done by all the forces is equal to change in kinetic energy. तो एक तरफ वर्क डन होता है, एक तरफ एनर्जी होती है, और दोनों इक्वल होते हैं, है ना। Work done equal to change in energy होता है। सो उनकी डायमेंशन एंड यूनिट सेम ही है, ठीक है। हाँ, इसके बाद डेंसिटी, डेंसिटी हमने पढ़ा होगा। डेंसिटी क्या है, डेंसिटी वैसे दो तीन टाइप की होती है, बट स्टैंडर्ड डेंसिटी है मास बाय वॉल्यूम, है ना, मास पर यूनिट वॉल्यूम। सो ऊपर मास लिखना है और नीचे वॉल्यूम लिखना है, ठीक है। सो मास की यूनिट केजी और नीचे मीटर क्यूब, सिंपल। अब केजी को क्या लिखेंगे, कैपिटल एम, एल की पावर लेंथ है भाई ये, मीटर क्या है, लेंथ है, एल की power minus three and time आया ही नहीं, एल टाइम की वैल्यू पावर जीरो, जिसमें जो ना आए उसकी पावर जीरो चेप दो बस, ठीक है।
अच्छा, तुम्हारी किताब में बहुत सारे फॉर्मूले दे रखे हैं, ठीक है। अच्छा, अब क्या है ना कि ये सारे फॉर्मूले जैसे जैसे आगे चैप्टर बढ़ते जाएंगे वो फॉर्मूले आते रहेंगे, तो अपने को ये सारे फॉर्मूले रट्टा मारने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो जो स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड हैं चार पांच, उन फॉर्मूलों को याद रख लेंगे, उनसे काम हो जाएगा। अच्छा, इसमें एक स्टैंडर्ड सा आता है stress, strain and Young modulus. Stress, stress हो या प्रेशर हो, देखो एक साथ ही लिख रहा हूं मैं दोनों ही, स्ट्रेस या प्रेशर दोनों का फॉर्मूला सेम होता है, ठीक है। क्या फॉर्मूला होता है? फोर्स पर यूनिट एरिया, मतलब फोर्स बाय एरिया होता है, ठीक है। So force, what is force, what is force? M L T minus two divided by area. क्या होगा भाई? एरिया अपना मीटर स्क्वायर में आएगा, मतलब लेंथ की पावर टू फिर से बन गया। आंसर is M L की पावर, अरे minus one, minus one, two ऊपर चला गया ना, टी की power minus two. This is stress, ठीक है। अच्छा, एक चीज होती है स्ट्रेन। स्ट्रेन अपनी होती है simple, change in length by length, ठीक है। वो फॉर्मूला है भाई, ठीक है, वो बुरा मत मानना, ठीक है, फॉर्मूला है, अगर याद नहीं तो हो जाएगा, कोई बात नहीं है, ठीक है। डेल्टा एल बाय एल होती है ये। सो ऊपर भी लेंथ है, नीचे भी लेंथ है। अरे चेंज इन लेंथ भी तो लेंथ ही है ना। सो ऊपर भी मीटर है, नीचे भी मीटर है, कट गया कट गया, सब कुछ कट गया। तो क्या आ गया? एम की पावर भी जीरो, एल की पावर भी जीरो, टी की पावर भी जीरो, ठीक है। अच्छा, अब ठीक है, ये लिख लो जल्दी से, ठीक है, आगे लिखाता हूँ थोड़े से, मतलब मैं भी वो लिखवाने की कोशिश करूँगा जो तुम्हारे बोर्ड के पेपर में पूछे जा सकते हैं, स्कूल में जो पूछे जा सकते हैं थोड़े बहुत, ठीक है। मतलब आ, बहुत सारे फॉर्मूले तो हम पढ़ेंगे नहीं ना, जो फर्स्ट टर्म होंगे तब तक हम सारे चैप्टर तो पढ़ेंगे नहीं, तो कुछ फॉर्मूले याद रखने पड़ेंगे अपने को थोड़े बहुत, जो भी ये लिखे ये एंड एक दो और हैं, ज़्यादा नहीं, बहुत कम याद रखने हैं, अपने आप याद हो जाएंगे बाकी। अच्छा, इसके बाद एक होता है अपना यंग्स मॉडुलस, ठीक है, यंग्स मॉडुलस होता है, इसका फॉर्मूला होता है स्ट्रेस बाय स्ट्रेन। <laughs> ज़्यादा रूरल लैंग्वेज बोल रहा हूँ, stress by strain, it is stress by strain. I can speak English well bro. So देखो स्ट्रेस क्या बन गया, अरे स्ट्रेस का फॉर्मूला तो ये बन गया अपना, और स्ट्रेन का तो कुछ भी नहीं बना, एम की पावर जीरो, एल की पावर जीरो, टी की पावर जीरो, बस काम खत्म। सो स्ट्रेस का क्या लिखेंगे, एम एल की पावर माइनस वन, टी की power minus two divided by M zero L zero T zero. अरे सब हटा दो क्योंकि नीचे तो वन है, आंसर वही आ गया, कौन सा, जो स्ट्रेस का था, सिंपल, ठीक है, I think clear. अच्छा, अब दो फॉर्मूले और होते हैं अपने पास, एक ग्रेविटेशन फोर्स का फॉर्मूला होता है, ग्रेविटेशन फोर्स का, और अगला फॉर्मूला, हाँ ठीक है, ग्रेविटेशन फोर्स का लिखते हैं पहले।
इसमें क्या पूछ सकते हैं ना, ग्रेविटेशन फोर्स का फॉर्मूला याद होगा अपने को, हाँ होना चाहिए, ठीक है। Force is equal to G constant M one M two by distance का स्क्वायर होता है, है ना। ये ग्रेविटेशन फोर्स कहाँ लगता है, दो मासेस के बीच में लगता है, जैसे सन और अर्थ कैसे ज्वाइंड है, ग्रेविटेशन फोर्स से ज्वाइंड है, ठीक है। सो अपने को अब इसमें जी की यूनिट्स बतानी है, दोनों सवाल हो सकते हैं, इसकी यूनिट्स बताओ एंड डायमेंशन भी बताओ, डायमेंशन भी बताओ, ठीक है। अब फॉर्मूले में भाई क्या दिख रहा है अपने को, एक तरफ तो एफ है, फोर्स है, ये मास है, मास है, ये डिस्टेंस है, तो इसके अलावा बाकी सबका पता है अपने को, बाकी सबका पता है। तो क्या करो, जी को एक तरफ रखो, बाकी सबको एक तरफ ले जाओ, ठीक है। तो देखो अगर अपने को यूनिट्स लिखनी है तो जी को एक तरफ रख के बाकी सब एक बार F R square by M one M two, ठीक है। अब क्या करो, अगर यूनिट्स लिखनी है तो सबकी यूनिट्स लिख दो, खाली यूनिट्स लिख दो बस। सो ये न्यूटन बनेगा, force is in newton, distance का स्क्वायर, मीटर का स्क्वायर डिवाइडेड बाय के जी का स्क्वायर, ठीक है। ये क्या बन गई, यूनिट, यूनिट, ठीक है। अच्छा न्यूटन को और भी ज़्यादा ओपन कर सकते थे, K G metre per second square, फिर और भी ज़्यादा चेंज कर सकते थे, तो कोई बात नहीं है, बट न्यूटन भी अपनी एसआई यूनिट है, उसको लिख सकते हैं अपन, ठीक है। बट जब डायमेंशन लिखना है, डायमेंशन लिखना है तो डायमेंशन तो एम एल टी में ही होगा, ठीक है। सो डायमेंशन के लिए क्या करेंगे, न्यूटन, न्यूटन की डायमेंशन लिखो। न्यूटन था फोर्स, वो था M L T minus two into metre square. What is metre square, length की power two divided by K G. K G क्या है, मास है, फिर से मास की पावर कितनी बन गई, टू बन गई। सो डायमेंशन देखना क्या बनेगा, एम की पावर रह गया माइनस वन, एल की power two and one three and T की पावर माइनस टू बन गया। सो अगर यूनिट्स लिखनी है, ठीक है, तो कोई भी फॉर्मूला उठाओ, कोई भी फॉर्मूला हो, ठीक है, उसको कैसे लिखो, जिस चीज़ की यूनिट्स निकालनी है उसको एक तरफ रखो, बाकी सबको दूसरी तरफ ले जाओ, ठीक है, और वहाँ पे यूनिट्स लिख दो सामने, बस सिंपल, ठीक है। डायमेंशन लिखनी है तो डायमेंशन ही लिख दो, सिंपल, ठीक है। अच्छा और, और अपने पास, ठीक है, चलो मैं बाकी बहुत ज़्यादा नहीं करा रहा, ठीक है, जितने हमने लिख लिए उतना बहुत है, ठीक है। सो एक बार नोट करो, इनको नोट कर लो, आगे देखते हैं। देखो भाई इसके बाद ना एंगल, एंगल की एसआई यूनिट क्या थी, रेडियंस। सो रेडियंस का डायमेंशन क्या है, मतलब एंगल का डायमेंशन क्या है वो लिखना अपने को। सो देखो एक बार, आ, क्या रूल था अपना कि भाई आर रेडियस हो, ठीक है, ऐसे आर्क बना दो, आर रेडियस एंगल थीटा, ठीक है, और ये लेंथ एल, ठीक है। So arc length is equal to R into theta था, ठीक है। So theta is equal to L by R, ठीक है। सो अगर थीटा की मैं यूनिट बोल लूँ खाली, तो यूनिट तो अपने को पता है रेडियन थी इसकी, इसका नाम था रेडियंस, ठीक है। बट अगर डायमेंशन की बात करें, डायमेंशन तो क्या करेंगे भाई, ऊपर क्या है लेंथ, लेंथ की डायमेंशन, अरे लेंथ ही है, नीचे आर, आर की डायमेंशन, अरे लेंथ ही तो है, आर भी डिस्टेंस ही तो है, है ना, ये भी मीटर में, ये भी मीटर में, क्या बन गया, एल की पावर जीरो बन गया, मतलब डायमेंशन क्या बन गई, M zero L zero T zero. मतलब क्या है कि जो थीटा है, थीटा, ठीक है, वो यूनिटलेस नहीं है, उसकी यूनिट तो है बट ये डायमेंशन लेस है, मतलब इसकी डायमेंशन है ही नहीं ना कुछ भी, सब कुछ जीरो बन गया तो वन बन गया है, ठीक है। सो इसको हम बोल लेंगे ये डायमेंशन लेस क्वांटिटी है, ठीक है। आ, एंगल भी ऐसे ही और थीटा भी ऐसे ही और सॉलिड एंगल भी ऐसे ही, ठीक है। सॉलिड एंगल अपने ज़्यादा सिलेबस में नहीं आएगा तो उसकी ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद अपने ना कुछ सवाल बनते हैं, ठीक है, जैसे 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 addition, addition of two physical quantities, हम किन दो फिजिकल क्वांटिटीज को ऐड कर सकते हैं, हम कैसी फिजिकल क्वांटिटीज को ऐड कर सकते हैं। मैं बोलूं कि मेरा वेट है सत्तर किलो और मेरी हाइट है छः फुट, है नहीं, ऐसे झूठ बोल रहा हूं, तो मैं कहता हूं ऐड कर दो उनको, सत्तर और छः सेवेंटी सिक्स बना दो, कुछ मतलब निकलेगा? अरे कुछ नहीं निकलेगा, है ना। सो हाइट में मास ऐड करना कोई सिग्निफिकेंस है नहीं, उससे कुछ नहीं होगा, ठीक है। अच्छा, बट मैं बोलूँ कि भाई, अ, यहाँ से रोहतक की डिस्टेंस सौ किलोमीटर मान लो, ठीक है, और एक गाड़ी को जाने में एक घंटा लगता है, ठीक है, तो स्पीड कितनी होगी, डिस्टेंस कितनी है हंड्रेड, टाइम कितना है वन, तो स्पीड डिस्टेंस बाय टाइम। अच्छा, डिस्टेंस की डायमेंशन अलग है, टाइम की डायमेंशन अलग है, बट उनको डिवाइड कर सकते हैं। सो, दो ऐसी क्वांटिटीज जिनकी डायमेंशन अलग-अलग है उनको हम डिवाइड कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं, बट ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं। सो वी कैन ऐड और सब्ट्रैक्ट, ऐड और सब्ट्रैक्ट, देख लेना स्पेलिंग गलत ना हो जाए, T R A C T. We can add और subtract the quantities having Having same dimension, same dimension. So जिसकी डायमेंशन एंड यूनिट भी लिख दो, जिसकी यूनिट और डायमेंशन सेम है वही फिजिकल क्वांटिटीज ऐड हो सकती हैं, ठीक है। सो इस पर जेई में सवाल आए हुए हैं, ठीक है, इस कंसेप्ट पे जेई में सवाल आए हुए हैं। देखो बहुत आसान कंसेप्ट है ना, मतलब मास में लेंथ ऐड करके कुछ होता नहीं है, ठीक है। अब उसी पे जेई ने सवाल दे दिया है, ठीक है। लेट्स से मैं यहाँ पे सवाल लिखता हूँ, देखना एक बार। अच्छा एक और बात है कि अगर एल एच एस में L H S equal to R H S है मान लो, ठीक है, L H S equal to R H S है, तो इसकी डायमेंशन और इसकी डायमेंशन सेम होंगी, सेम डायमेंशन ही होंगी, क्योंकि ये तो इक्वल ही बोल दिया ना। अरे अब इक्वल अगर है तो लेंथ लेंथ के इक्वल ही हो सकती है ना, टाइम के इक्वल थोड़ी हो सकती है, स्पीड स्पीड के इक्वल हो सकती है, फोर्स के इक्वल थोड़ी हो सकती है। सो एल एच एस और आर एच एस कुछ ऐसे अपने पास अपने को दिख जाए, ठीक है, तो क्या बोलेंगे हम कि दोनों की सेम डायमेंशन ही होगी, ठीक है। अब देखो एक सवाल छापता हूं मैं, सवाल अपना है, let's say P is equal to A V square plus B A, A नहीं एफ, ठीक है, एफ फोर है फोर्स, एफ फोर है force, V four velocity, P four है प्रेशर, पी फोर है प्रेशर, ठीक है, पी प्रेशर है, प्रेशर क्या था, फोर्स बाय एरिया, बता रहा हूं फोर्स बाय एरिया, ठीक है। ये कोई फॉर्मूला है, ये कोई स्टैंडर्ड फॉर्मूला नहीं है, मैंने अभी अभी बनाया है, कौन सा फॉर्मूला है, जस्ट अभी बनाया हुआ फॉर्मूला है, इसकी सिग्निफिकेंस कुछ नहीं है, सिग्निफिकेंस सिर्फ ये है कि सवाल है ये, ठीक है। अब देखो काम क्या करना है अपने को, जो ए और बी हैं इनकी अपने को डायमेंशन बतानी है, dimensions of A and B, ठीक है। अच्छा देखो यूनिट्स बताना, आ, थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि अगर मान लो ए लेंथ आता है तो ए मीटर में है, सेंटीमीटर में है, मिलीमीटर में है, वो तो अपने को नहीं पता अभी, है ना, इस फॉर्मूले से यूनिट्स नहीं पता, बट डायमेंशन अपने को पता ही है। जैसे फोर्स है, फोर्स के एस यूनिट न्यूटन है, C G S unit E R G erg है, हाँ, तो यूनिट्स अलग हो सकती हैं बट डायमेंशन हमेशा सेम ही रहेंगी, ठीक है। सो इस सवाल को सॉल्व करने के लिए देखो क्या करेंगे भाई, हम क्या करना चाहिए, L H S R H S देख पा रहे हैं, हाँ, और बीच में प्लस का साइन भी देख पा रहे हैं, हाँ मैं तो देख पा रहा हूँ, तुम नहीं देख पा रहे तो थोड़ा सा। अच्छा एक काम है, मतलब फ़ोन से तुम देखते हो, अगर फ़ोन पे ब्राइटनेस कम करके और फ़ोन को थोड़ा सा डिस्टेंस पे रख के फिर देखा करो, ठीक है। और बीच बीच में मतलब एक घंटा अगर देख लिया तो पानी के छपके मार लो आंखों में, ठीक है, आंखों में पानी अगर नहीं आता तो सूख सी जाती है, तो उससे कुछ कुछ आंखों में दिक्कत हो सकती है थोड़ी बहुत। सो फ़ोन से देख रहे हो या लैपटॉप से भी देख रहे हो तो थोड़ा सा ध्यान रखो इन बातों का, ठीक है, थोड़ी सी डिस्टेंस पे रखो उसको, ठीक है, उससे काम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ दिन ही पढ़ना है शायद, बहुत जल्दी क्लास शुरू हो सकती है अपनी। अब देखो भाई क्या करेंगे, P is equal to A V square plus B into F, ये दे रखा है। तो सबसे पहले तो हम क्या बोलेंगे कि भाई ये दो चीज़ और ये दो चीज़ है ना, प्लस का साइन है, प्लस का साइन है तो इनकी सेम डायमेंशन होनी चाहिए, सिंपल सेम डायमेंशन होनी चाहिए, ठीक है। अच्छा, अब दो सेम डायमेंशन की चीज़ों को ऐड करेंगे तो उनका रिजल्ट, मतलब ये जो रिजल्ट है इस पूरे की भी डायमेंशन सेम ही रहेंगी, है ना। लेंथ में लेंथ ऐड करोगे लेंथ ही मिलेगा, <laughs> है ना। सो इसकी डायमेंशन, इसकी डायमेंशन और दोनों के सम की डायमेंशन सेम होंगी। और साथ में और क्या दिख रहा है, ये जो पूरा डब्बा है ये पी के इक्वल ही है। सो इन, इनकी भी डायमेंशन सेम ही होंगी, ठीक है। सो क्या दिख रहा है अपने को भाई, जो प्रेशर की डायमेंशन है वही ए वी स्क्वायर की है, वही बी इंटू एफ की है, ठीक है। सो बस सोल्व करो। अभी प्रेशर की डायमेंशन लिखनी है अपने को, हम लिखेंगे भाई dimension of pressure is equal to dimension of A V square. मतलब अगर बोर्ड के पेपर में ऐसा लिख दोगे स्कूल के में तो टीचर बहुत ही खुश हो जाएगा, बहुत प्यार से सलाम देगा तुम्हें, नंबर भी देगा साथ में, ठीक है। डायमेंशन प्रेशर की लिखनी है, pressure is force per unit area. So पहले ना फॉर्मूले को एक्सपेंड कर लो जितना भी कर सको, गलती ना हो बस, ठीक है। फोर्स अपना होता है न्यूटन, न्यूटन मतलब मैं डायमेंशन लिख रहा हूँ सीधी, मेरे को याद है, अगर तुम्हें याद नहीं है तो बनाओ उसको। Force is mass into acceleration, acceleration is metre per second square, ठीक है। सो ये बनेगा total M L T minus two divided by area, area is L की power two is equal to dimension of A. So देखो जिसकी डायमेंशन अपने को नहीं पता उसको ऐसे ही लिख दो, ए लिख दो एक बार के लिए, ठीक है। ऐसे भी लिख सकते हो डायमेंशन ऑफ ए, ठीक है, तो कोई बड़ी बात नहीं है उसमें। तो आगे क्या लिखना है, V square. What is V square? Length by time, metre per second का स्क्वायर, ठीक है। अब डायमेंशन ऑफ ए को एक तरफ रखो, बाकी सब दूसरी तरफ ले जाओ, अपना आंसर आ जाएगा। So dimension of A will be, ठीक है, अ, यहाँ पे बन गया एम एल की पावर माइनस वन है, टी की पावर माइनस टू है, डिवाइडेड बाय एल की पावर टू एंड टी की पावर टू, ठीक है। सो आंसर इज एम की पावर वन, एल की पावर देखना दो ऊपर आएगा नेगेटिव हो जाएगा तो माइनस थ्री, एंड टी की power two and minus two cut गया, टी की power zero, so M L की पावर माइनस थ्री। आ गई अपनी यूनिट, सॉरी डायमेंशन आ गई है, ठीक है। सिमिलरली बी की निकाल सकते हैं आप ऐसे ही, बिल्कुल सेम ही, ठीक है। I think ये लिख लिया होगा, ये बहुत काम का है भाई, जेई में सवाल पूछा जा चुका है, ठीक है, स्कूल के पेपर में भी पूछ सकते हैं। अगला लिखता हूँ मैं बी एफ वाला, ठीक है। अभी अगर, अ, तुम्हें समझ ही आ गया है तो एक बार पॉज करो और अपने आप से कर लो, सही कह रहा हूँ, फायदा होगा भाई।
ठीक है, एक्सपीरियंस का फायदा उठाओ मेरे का। What is pressure? Force by area, किसके इक्वल होना चाहिए? बी इंटू एफ के इक्वल होना चाहिए। अच्छा देखो अभी कभी कभी अगर कट जाए ना पहले ही काट दो, इस तरफ भी फोर्स है इस तरफ भी फोर्स है, दोनों की डायमेंशन सेम है तो कट ही जाएगा, ठीक है। सो डायमेंशन ऑफ बी क्या आएगा? ए की पावर माइनस टू, मतलब one by L square. So dimension of B क्या बन गया? एम की पावर जीरो, एल की पावर माइनस टू, टी की पावर जीरो, बस बन गया इतना सा आंसर, ठीक है। सो नोट करो, एक दो सवाल और करते हैं अभी। So guys we have this question, V formula दे रखा है एक, V is equal to A plus B T plus C divided by D plus T, ठीक है। क्या क्या है? V is speed, T is time and बाकी सब A B C, A B C D, सब की अपने को डायमेंशन लिखनी है, ठीक है। सो, क्या कर सकते हैं अभी? बिल्कुल सही है, पॉज करके अपने आप से सॉल्व करने की कोशिश कर सकते हैं, मैं अभी कर रहा हूँ, ठीक है। सो, देखो क्या करेंगे भाई, <clears throat> इस तरफ वी वेलोसिटी है तो ये राइट में सारी की सारी वेलोसिटी होनी चाहिए, है ना, और सबके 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 बीच में साइन भी प्लस है, तो इसकी डायमेंशन, इसकी डायमेंशन और तीनों की डायमेंशन मतलब सेम होनी चाहिए। किसके इक्वल होनी चाहिए? वेलोसिटी के इक्वल होनी चाहिए, ठीक है। बस सीधा सीधा। सो ए की डायमेंशन, डायमेंशन ए की किसके इक्वल आएंगी? वेलोसिटी के इक्वल आएंगे भाई। वेलोसिटी की M zero L one T minus one, length by time, length by time, ठीक है। ए की डायमेंशन अपने पास आ गई, सिंपल। डायमेंशन बी की लिखनी है तो उठाओ B into T, B into T, B into T should be equal to velocity, ठीक है। सो बी की डायमेंशन क्या बनेगी? Velocity by time, simple. So what is velocity? M L T, M zero L one T minus one, velocity metre per second, metre per second divided by time T. So answer is M zero L one T minus two बन गई, ठीक है। अगला देखो, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट लग सकता है अपने को, इसको देखेंगे ध्यान से। क्या दिख रहा है अपने को भाई? अपने को दिख रहा है जो C over D plus T है ना, इसकी डायमेंशन पूरे की किसके इक्वल होंगी? डायमेंशन ऑफ we के इक्वल होंगी, पहली बात तो ये, ठीक है। अब पंगा क्या है? पंगा यहाँ पे ये है सी एंड डी दो दो वेरिएबल है, ठीक है। सो देख पा रहे हैं, आ, सही सही सोच गए, गुड गुड सोच गए हो गए I think, <laughs> ठीक है। देखो यहाँ पे बीच में प्लस का साइन है, बीच में प्लस का साइन है तो दोनों की डायमेंशन सेम होगी, सिंपल। सो टी की डायमेंशन टी है, सो डी की डायमेंशन भी क्या होगी? टी। अरे टाइम ही तो हो सकता है ना, टाइम में टाइम ही ऐड हो सकता है, वही सब्ट्रैक्ट हो सकता है, सेकंड में सेकंड ऐड करेंगे सेकंड ही आएगा, ठीक है। सो सी की डायमेंशन बची बस। सो क्या बनेगा यहाँ पे? Dimension of C is equal to dimension of V into dimension of time.
है ना, टाइम उस तरफ चला गया, टाइम आगे आ गया। सो सी की डायमेंशन लिखते हैं बस, वेलोसिटी इज एम जीरो, अरे यही है, बहुत बार लिख दिया हमने, एल की पावर वन, टी की power minus one into time T. So answer is M L two T minus one. Simple, ये आ गई डायमेंशन ऑफ सी के इक्वल, ठीक है। अच्छा, और, और, और भी कुछ कुछ बातें होती हैं, ठीक है, सोल्व कर लिया होगा, नोट कर लिया होगा आई थिंक। आ, देखो इसके बाद और भी कुछ चीज़ें होती हैं, जैसे किसी चीज़ की पावर, पावर ऑफ एनीथिंग क्या हो सकती है पावर, जैसे मैं बोल लूँ कोई भी टू की पावर एक्स है, है ना, सो एक्स क्या हो सकता है, मतलब इसका मतलब क्या है कि टू को एक्स बार मल्टीप्लाई करो, एक्स बार मल्टीप्लाई करो, एक्स बार, ठीक है, मतलब कोई नंबर होना चाहिए ना, एक्स क्या होना चाहिए, सिंपल कोई नंबर होना चाहिए, एनी नंबर। और कोई भी अगर नंबर है, कोई भी नंबर है तो उसकी डायमेंशन है ही नहीं, नंबर की कहाँ डायमेंशन होती है, है ना, दो केले तीन संतरे, डायमेंशन नहीं है, डायमेंशन लेस है। सो, कभी भी पावर वाला फॉर्मूला हो अपने पास, ऊपर पावर रखी है, ठीक है, सो पावर डायमेंशन लेस ही होगी, पावर डायमेंशन लेस ही होगी, ठीक है। इसमें ना कुछ कुछ अपने पास फॉर्मूले होते हैं, जैसे Q is equal to Q naught into one minus E to power minus, ठीक है, आ, ये, ये, ये थोड़ा अच्छा नहीं रहेगा, ठीक है, चलो मैं ऐसे ही सिंपल फॉर्मूला बनाता हूँ कोई भी, ठीक है। लेट्स से अपने पास A is equal to, A की डायमेंशन नहीं पता, B इंटू ई की पावर, के टी बाई एम, ये एक फॉर्मूला है अपने पास भाई, ठीक है। इसके अंदर मैं बता देता हूँ, ए का अपने को नहीं पता, बी की डायमेंशन नहीं पता, ई क्या है, एक कांस्टेंट नंबर होता है, ई क्या होता है, एक नंबर होता है सिंपल, ठीक है। T is time, M is mass, और के फिर से नहीं पता। तो जिन जिन की डायमेंशन नहीं पता वो सारी डायमेंशन अपने को निकालनी है। ए रह गया, बी रह गया, के रह गया, ठीक है। सो क्या देखेंगे, पावर दिख रही है अपने को, पावर, पावर में जो भी चीज़ है वो पूरा का पूरा मिला के डायमेंशन लेस है, अकेला नहीं है ना, टू की पावर समथिंग पावर में, सो पावर डायमेंशन लेस होनी चाहिए, है ना। कितनी बार मल्टीप्लाई करेंगे, कितनी बार ही तो करते हैं ना, नंबर ही तो है सिंपल। सो, आ, क्या लिखेंगे, जो अपना टोटल के टी बाय एम है उसकी डायमेंशन क्या है, M zero L zero T zero है, सिंपल। अच्छा टी अपना टाइम है, एम मास है, ठीक है। सो बाकी सब उस तरफ ले जाओ, के को इस तरफ, के को यहाँ रखा हमने, एम ऊपर चला गया, एम की पावर वन हो जाएगा, एम मास था, ठीक है, एम मास था, एम वन हो गया एंड टाइम, टाइम नीचे चला गया, एल की पावर जीरो ही बचेगा, टाइम माइनस वन। सो के की डायमेंशन आ गई अपने पास, ठीक है। अच्छा, मैं कई बार क्या करता हूँ ना कि स्टेप थोड़े छोड़ देता हूँ, ठीक है, तो वहाँ पे ऐसे डरना नहीं है, मतलब अगर दो स्टेप एक्स्ट्रा भी कर दोगे तो गलत नहीं होगा, और यहाँ पे गलती ना हो वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है, है ना। नेगेटिव मार्किंग सुना है ना, हाँ पता ही होगा, नेगेटिव मार्किंग में गलती करना ही गलत है बस। अब देखो क्या आ गया अपना, के की डायमेंशन आ गई है, ठीक है। अब ए और बी की डायमेंशन लिखनी है, ठीक है। अच्छा, ए और बी की डायमेंशन से क्या पता लगेगा अपने को, अच्छा सॉरी सॉरी, क्या करते हैं ना, बी की जगह आप लिख देते हैं यहाँ पे एक बार, बी की जगह लिख देते हैं लेंथ, ठीक है, एल लेंथ, क्योंकि अभी देखना पता लगेगा क्यों किया मैंने अभी ऐसा, ठीक है। अब देखो भाई, एल एच एस और R H S, L H S और आर एच एस की डायमेंशन सेम ही होनी चाहिए, सेम ही होनी चाहिए। सो इस तरफ कौन है, इस तरफ ए है, ध्यान से देखना, इस तरफ तो ए है, आगे क्या है, एक लेंथ है, आगे ई की पावर के टी बाय एम है, ठीक है। देखो किसी चीज की कुछ पावर, किसी चीज की पावर, पहले किस चीज की पावर किस चीज की है, ई एक नंबर है, उसकी पावर है, तो किसी नंबर की कुछ भी पावर लोगे तो नंबर ही आएगा। टू की पावर टू फोर नंबर आएगा, थ्री की पावर फोर मल्टीप्लाई कर लो नंबर ही आएगा, है ना, एटी वन जो भी है। सो ये क्या है, डायमेंशन लेस है पूरा का पूरा, पावर भी डायमेंशन लेस और किसी की पावर रखी वो भी फिर डायमेंशन लेस। यहाँ तक क्लियर। अब क्या दिखा अपने को कि इसकी डायमेंशन और इसकी डायमेंशन ही सेम होनी चाहिए। So dimension of A must be equal to dimension of L, simple. So A की डायमेंशन क्या बन गई अपनी, एल खाली, मतलब M zero L zero T L one T zero. बात क्लियर है, सिंपल, ठीक है। सो जस्ट नोट, आगे देखते हैं। So next guys we have this formula U K one plus cos A X. Here U is potential energy. देखो एनर्जी कोई भी हो, पोटेंशियल हो या काइनेटिक हो, चाहे स्प्रिंग हो, चाहे कुछ भी हो बे, ठीक है, सारी की सारी एनर्जी की डायमेंशन एंड यूनिट सेम ही होंगी। यूनिट तो अलग हो सकती हैं, सी जी एस अलग, एम के एस अलग, मतलब, बट डायमेंशन सेम ही होंगी। तो यहाँ पे अपने को एक तो के की डायमेंशन निकालनी है, साथ में ये कॉस है, एक्स अपना मीटर्स है, एक्स अपनी लेंथ है मीटर्स में है, एक ए की डायमेंशन निकालनी है। सो के की डायमेंशन एंड ए की दो डायमेंशन अपने को निकालनी है। सो देखो कैसे करेंगे अभी यहाँ पे भाई। अब कॉस के अंदर है ना, साइन हो या कॉस हो, उसके अंदर तो थीटा होता है, और थीटा क्या होता है, थीटा की यूनिट तो रेडियन है, और इसकी डायमेंशन क्या है, डायमेंशन अरे डायमेंशन तो है नहीं, डायमेंशन तो लेस है, ये M zero L zero T zero है। तो ये बात भी याद रखने की है, जैसे ई की पावर समथिंग अगर हो तो वो नंबर ही होगा, ऐसे ही साइन या कॉस के अंदर कोई चीज़ हो तो वो एंगल ही होगा, एंगल ही होगा तो रेडियंस में ही होगा और उसकी डायमेंशन नहीं होगी। सो, क्या दिख रहा है अपने को कि ए एक्स जो है उसकी डायमेंशन क्या होनी चाहिए, ए एक्स की डायमेंशन जीरो होनी चाहिए, M zero L zero T zero मतलब वन होनी चाहिए, है ना, डायमेंशन वन होनी चाहिए। सो, यहाँ पे बस एक ही लिखनी है, एक्स किस में है, मीटर में, मीटर मतलब लेंथ, सो क्या बन जाएगा M zero L zero T zero and L की पावर माइनस वन, ओ सॉरी एल की पावर यहाँ पे तो प्लस वन ऊपर चला गया, एल की power minus one, so dimension M zero L minus one T zero, मतलब एल माइनस वन भी लिख सकते हैं, अकेला भी लिख सकते हैं, ठीक है, बट वो नंबर ना भी दे, अगर मास्टर, मास्टर का मूड खराब हो दिक्कत हो सकती है, तो पूरा लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा अब इसके बाद यहाँ पे आओ भाई, आ, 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 अब यहाँ पे आओ, देखो ये एल एच एस है, ये आर एच एस है, दोनों की डायमेंशन सेम होनी चाहिए, है ना। तो एल एच एस में तो दिख रहा है एनर्जी है, आर एच एस में देखें ध्यान से के इंटू समथिंग, है ना। अब दो चीज़ों का मल्टीप्लीकेशन तो कुछ भी हो सकता है, मतलब जरूरी नहीं है ना इनकी, इनकी, इनकी डायमेंशन सेम हो या अलग हो, है ना। लेंथ इंटू टाइम हो सकता है ना, लेंथ प्लस टाइम नहीं हो सकता, लेंथ इंटू टाइम हो सकता है। सो, अब यहाँ पे के इंटू समथिंग है, ठीक है, तो समथिंग को देखो, ये वन है, वन की डायमेंशन है ही नहीं, डायमेंशन लेस है ये भी। और कॉस थीटा, भाई साइन थीटा, थीटा तो रेडियन होता है, और साइन थीटा की वैल्यू क्या पता है अपने को, नंबर आते हैं माइनस वन से वन तक कुछ भी, है ना। अगर जीरो से नाइन्टी पड़ा तो zero one by two one by root two root three by two one, number ही होगा, सिर्फ नंबर ही होगा। सो ये भी क्या है, डायमेंशन लेस है। सो यहाँ पे के की डायमेंशन हो सकती है और ये दोनों डायमेंशन लेस हैं, ठीक है। सो अब हम सीधा सीधा क्या लिख सकते हैं, dimension of U must be equal to dimension of K, क्योंकि अगला तो डायमेंशन लेस है। बस आ गया यू। यू अपना वैसे तो पोटेंशियल एनर्जी है, if you remember formula of potential energy then वो भी अप्लाई कर सकते हो, नहीं तो कोई भी एनर्जी लगा दो, एक ही बात होती है। मैं क्या करता हूँ ना, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला लिखता हूँ, वो आसान है अपने लिए, ठीक है। Half M V square, mass is in K G, M ही लिख दो उसको, एल टी माइनस वन की पावर टू, देखना ध्यान से, velocity is metre per second, L T की पावर माइनस वन और पूरे का स्क्वायर, ये क्या आ गया, डायमेंशन ऑफ के, यही हो गया, मतलब M L two T minus two, बस यही है, ठीक बात है। अच्छा, आ, अभी मैं क्या करता हूँ ना, कुछ सवाल देता हूँ, ठीक है, वो सवाल सोल्व करने हैं और ठीक है, अभी यूनिट एंड डायमेंशन में एक एक टॉपिक बच गया अपना, बस फॉर्मूला ड्राइव करना, ठीक है, उसको नेक्स्ट लेक्चर में करते हैं, पहले इसको लिखते जाओ, ठीक है। अब मैं कुछ सवाल दूंगा, ठीक है, वो सवाल करने हैं अपने को, बस काम हो जाएगा।
So guys we have this assignment. सात क्वेश्चन है, बड़ा शुभ नंबर है सात, बहुत अच्छा नंबर होता है, ठीक है। तो देखो समझ ही जाओगे तुम, ठीक है। अगर तुम्हारे पास मॉड्यूल तो है ही, मॉड्यूल से भी देख सकते हो, सेम ही सवाल है, ठीक है। पेज नंबर है थ्री पॉइंट टू वन पे ये क्वेश्चन नंबर्स है, ठीक है। एडवांस एक्सरसाइज के हैं ये क्वेश्चंस। अच्छा, इसमें अगर और तुम पहले वाली सिंपल एक्सरसाइज करने जाओगे ना तो उसमें डायमेंशन ही पूछे हैं बहुत सारी चीज़ों की, तो उसके लिए जब अपने को सारे फॉर्मूले याद हो जाएंगे तो वो सारी हम आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। फॉर्मूले धीरे धीरे याद होते रहेंगे, अभी रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हाँ, ये जो चीज़ है ये सारी लॉजिकल है अभी, ठीक है, मतलब इसमें अपने को बहुत ज़्यादा कुछ भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो देखो जैसे दे रखा है we note, इसमें we note की और अल्फ़ा की डायमेंशन निकालनी है, ठीक है। एक्स अपना है मीटर्स में, ठीक है, टी है टाइम, ठीक है, जो स्टैंडर्ड है ना, जैसे यहाँ पे टी टाइम है, ठीक है, बाकी लगभग हर जगह मैंने लिख दिया है। तो जो स्टैंडर्ड है, जैसे एक्स दे रखा है मीटर में होगा, टी टाइम में टाइम ही होगा, ठीक है, P is pressure, P is pressure, ठीक है, बाकी इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी, ठीक है। सो ये सात क्वेश्चन है, ठीक है, इन क्वेश्चंस को करना है, ठीक है, असाइनमेंट मेरे को भेजनी है। हाँ, पिछली असाइनमेंट में कुछ बच्चों की गलतियां हैं, ठीक है, वो कन्वर्जन में, कन्वर्जन में कुछ गलतियां हैं, ठीक है, मैं उनको बता दूंगा, ठीक है, मैं पर्सनली बता दूंगा, कोई चक्कर नहीं है, ठीक है। सो ठीक है, करो सवाल, फिर मिलते हैं, बाय।